हेलो एवरीवन, मैं हूं Joshika from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आपको मिलता है Physics, Chemistry, Biology, Maths absolutely free of cost at LearnoHub.com। तो बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे NCERT solution class 10th के चैप्टर का नेम है Magnetic Effects of Current और फ्रॉम क्वेश्चन 1 टू क्वेश्चन 7 आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से रेडी रहिए और मेरे साथ साथ अपनी NCERT सॉल्यूशन की प्रैक्टिस करिए। तो बच्चों आज के सेशन का जो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आया है उसमें क्या बोला गया है, which of the following correctly describes the magnetic field near long straight wire. पहला ऑप्शन दिया गया है magnetic field consist of straight lines perpendicular to the wire, मतलब अगर ये वायर है तो इसके परपेंडिकुलर, या फिर straight line parallel to the wire, और या फिर रेडियली, रेडियली ओरिजिनेट हो फ्रॉम द वायर, और लास्ट ऑप्शन है consist of concentric circle centre on the wire. तो इसका आंसर देने के लिए आपको क्या पता है होना चाहिए, आपने क्या पढ़ा है, कौन सा एक्सपेरिमेंट को याद करेंगे हम। हम याद करेंगे experiment of scientist Hans Christian Oersted. उन्होंने क्या बोला था, उन्होंने एक कंपास लेकर आए, ठीक है, कंपास में आपका एक निडल होता है जो आपके नॉर्थ की डायरेक्शन को शो करता है। उन्हों-, उसने, उन्होंने एक कंडक्टिंग वायर लिया, उसको कनेक्ट किया एक बैटरी से, और उन्होंने देखा कि इसका जो नॉर्थ पोल है वो कहाँ पर लोकेट होता है कंपास का, हम नेविगेशन में यूज़ करते हैं ना, इसको कहाँ पर लोकेट होता है, जहाँ पर हमारा अर्थ का नॉर्थ, नॉर्थ पोल होगा वहीं पर कंपास में जो निडल है उसमें नॉर्थ पोल होगा। हम मान लेते हैं कि ये नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ठीक है। अब जब वो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे उन्होंने ऑब्जर्व किया कि जैसे ही वो कंपास को इस कंडक्टिंग वायर के पास लेकर आए तो ये जो कंपास है इसमें जो निडल है उसमें कुछ मूवमेंट हुआ। अब किसी भी ऑब्जेक्ट में मूवमेंट कब होता है, जब वहां पर फोर्स होती है। क्या विदाउट एनी फोर्स मैं इस पेन को मूव कर सकती हूँ, मैं चाहूँ कि ये मूव हो जाए? पॉसिबल ही नहीं है। कब तक, जब तक मैं इस फिंगर से अपने इसको फोर्स ना दूं तो ये मूव करने लगी। तो विदाउट, विदाउट एनी फोर्स यहाँ पर मूवमेंट तो नहीं होगा। मतलब उन्होंने सोचा कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो फोर्स लग रहा है, ठीक है। फिर उन्होंने देखा यहाँ पर कि जब वो सप्लाई कर रहे हैं तो ये जो कंडक्टिंग वायर है अब ये बन गया है करंट कैरिंग कंडक्टर, और ये बिहेव कर रहा है एक मैग्नेट की तरह। कौन से मैग्नेट की तरह? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की तरह। अब कोई भी मैग्नेट होगी तो उसकी एक मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी, मैग्नेटिक फील्ड होगा जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं मैग्नेटिक फील्ड से। अब इस निडल में अगर मूवमेंट हो रहा है तो ये जो कंपास है जिसमें ये निडल लोकेटेड है वो भी क्या होगी, किस तरीके से बिहेव कर रही होगी, ये जो ये कंपास है ये भी उन्होंने कहा कि ये भी फिर मैग्नेट होगा।
जब ये दोनों मैग्नेट अगर आपस में पास हो आएंगे तो उनके पा-, उनके अंदर एक फोर्स लगता है जिसको हम कहते हैं मैग्नेटिक फोर्स। और ये जो मैग्नेटिक फोर्स है ये दो तरीके का होता है, अट्रैक्टिव या फिर रिपल्सिव। अगर इन दोनों मैग्नेट के पोल अगर आपस में पास में आए सेम तो वो रिपल करेंगे दूर, अगर वो दोनों ही अपोजिट पोल्स हुए तो वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो इस तरीके से मैग्नेटिक का फोर्स लगता है दो मैग्नेट्स के बीच में। अब यहाँ पर ये तो करंट कैरिंग कंडक्टर भी इलेक्ट्रोमैग्नेट है, ये भी। तो जब हम इन इस, अ, कंपास को इस करंट कैरिंग कंडक्टर के पास ला रहे हैं, इसीलिए इसमें क्या हो रहा है, कंपास की निडल में मूवमेंट आ रहा है। तो उन्होंने समझ लिया कि फोर्स इस तरीके से लग रहा है। उसके बाद उन्होंने क्या किया, इस करंट कैरिंग कंडक्टर वायर को, ये जो है इसके पास में एक उन्होंने कार्डबोर्ड या पेपर रखा और उस पेपर के ऊपर उन्होंने आयरन फिलिंग्स इंसर्ट कर दी, स्प्रिंगल कर दी, आप कह दो एक तरीके से स्प्रिंगल कर दी। अब जैसे ही इस करंट कैरिंग वायर में करंट कैरिंग है तो इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है जिसको हम डिनोट करते हैं बी से, उसकी अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी और इस फील्ड लाइंस में ही फोर्स लगता है। फील्ड लाइन से बाहर कोई फोर्स नहीं लगेगा। मैं बोलूँ मैग्नेटिक इधर रखी हो, मैं यहाँ पर ऑब्जेक्ट हूँ, तो अगर इसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस मेरे इस हाथ तक आ रही हैं तो, तो यहाँ पे कोई फोर्स लगेगा। अगर इसमें इस मैग्नेटिक फील्ड लाइन से बाहर हूँ तो कोई फोर्स नहीं लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस करंट कैरिंग कंडक्टिंग वायर में जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, जैसे आपने यहाँ पे करंट फ्लो करा तो ये जो इस, ये जो आयरन फिलिंग्स हैं उन्होंने अपने आप को एक डेफि-, डिफाइन पैटर्न में अरेंज कर लिया और वो जो पैटर्न जिसमें उन्होंने अरेंज किया वो कैसा दिखा उनको, इस तरीके का दिखा। ये क्या कहलाया, concentric circle around current carrying conductor. तो सेंटर पे उन्होंने एक कंसेंट्रिक सर्कल्स फॉर्म कर लिया। तो यहाँ पर हमें आंसर मिल गया। तो किस तरीके की फील्ड्स जनरेट होंगी, concentric circle around current carrying conductor, जो कि हमारा वायर ही है। तो हमारा option D is the right answer for question 1। Question 1 तो हो गया है सॉल्व, चलते हैं क्वेश्चन 2 की तरफ। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 2 आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, जिसमें बोला गया है the phenomena of electromagnetic induction is. A option दिया गया है process of charging a body, B option दिया गया है process of generating magnetic field due to current passing through a coil, C option है producing a induced current in a coil due to relative motion between a magnet and coil, and D option है process of rotating a coil of an electric motor. तो आपको डेफिनेशन पता होगी, सबने चैप्टर पढ़ा है। तो क्या था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन?
ये क्या होता है, इसमें एक इंड्यूस्ड करंट को प्रोड्यूस किया जाता है कॉइल के अंदर due to the relative motion of coil and magnet. तो कौन सा ऑप्शन है? सी ऑप्शन है। यहाँ पे तो हमने ये थ्योरी पढ़ी हुई है तो हमने बता दी। कहाँ पढ़ी थी? आपने पढ़ा था जब चैप्टर पढ़ रहे थे, वहां पर एक एक्सपेरिमेंट किया था माइकल फराडे जी ने। क्या किया था? माइकल फराडे ने एक कॉइल लिया और इस कॉइल को कनेक्ट किया था एक गैल्वेनोमीटर से, और यहाँ पर उन्होंने एक मैग्नेट की पोजीशन सेट की हुई थी। ठीक है, अब ये गैल्वेनोमीटर क्या होता है? गैल्वेनोमीटर होता है एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो आपके करंट की प्रेजेंस को डिटेक्ट करता है सर्किट के अंदर। बात हुई क्लियर। अब जब उन्होंने देखा कि जब उन्होंने इस मैग्नेट को एक स्टेशनरी पोजीशन पे रखा है तो इस गैल्वेनोमीटर में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं शो हो रहा है, कुछ भी नहीं, मतलब यहाँ पे कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा है जब ये मैग्नेट स्टेशनरी है। फिर उन्होंने क्या करके देखा, उन्होंने क्या करा कि इस मैग्नेट को कॉइल के रिस्पेक्टिव में मूव कराया। जैसे उन्होंने मूव कराया तो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन शो हुआ। जैसे डिफ्लेक्शन शो हुआ तो उन्होंने देखा कि डिफ्लेक्शन शो होने का मतलब क्या है, करंट है, उसके अंदर करंट फ्लो हुआ। अब ये जब करंट क्यों फ्लो हो रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं वहां पर एक इंड्यूस्ड पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा, जिसके कारण एक इंड्यूस्ड करंट जनरेट हुआ है सर्किट के अंदर। वही जो इंड्यूस्ड करंट जनरेट हुआ है, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हुआ है, उसके वही क्या कहलाया हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहलाया है। बात हुई क्लियर। अब इसको तो पूरा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब मैं समझ रही हूँ आप पढ़ चुके चैप्टर में। सिर्फ मेरा यहाँ पर ये बताना था कि जब माइकल फैराडे जब एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो वहाँ पर एक्सपेरिमेंट करते करते उन्होंने देखा कि एक इंड्यूस्ड करंट जनरेट हो गया है सर्किट में, जैसे उन्होंने मैग्नेट को मूव किया with respective to the coil due to the induced potential difference. ठीक है, तो इस उसको बोला उन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो इसीलिए यहाँ पर सी ऑप्शन हो गया है राइट ऑप्शन। अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों थर्ड क्वेश्चन आ चुका है। थर्ड क्वेश्चन में बोला गया है the device used for producing electric current is called. इसमें ऑप्शन दिए हैं, first option is generator, B option is galvanometer, C option is ammeter and D option is motor. अब चाहो तो आप इस ऑप्शन के थ्रू भी इजीली आंसर कर सकते हो। कैसे? देखो गैल्वेनोमीटर का काम क्या था कि वो करंट की प्रेजेंस को डिटेक्ट करेगा सर्किट के अंदर। तो यहाँ पर क्या बोला है कि आपको इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करना है, तो क्या ये प्रोड्यूस कर रहा है? बिल्कुल नहीं कर रहा है। एमीटर का काम क्या था? रीड करना करंट की वैल्यू को, तो ये भी नहीं कर रहा है। मोटर में क्या होता है? मोटर में होता है electric energy to mechanical energy conversion.
ठीक है, तभी मोटर रोटेट करेगी ना जब उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलेगी, और वो किसमें मिलती है हमको? मैकेनिकल एनर्जी में। मैकेनिकल एनर्जी भी कौन सी? रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी में मिलती है। अब यहाँ से सिर्फ ऑप्शन बचता है जनरेटर। जनरेटर के नाम में ही आ रहा है जनरेट। अब जब हमारे घर में लाइट चली जाती है, आप सभी ने देखा है काफ़ी सारी बिल्डिंग्स में लोग रहते हैं, वहाँ पर जब लाइट चली जाती है तो एक बैकअप रखते हैं, काफ़ी जगहों पे जनरेटर रखते हैं। जनरेटर क्या करता है? आपकी इलेक्ट्रिक करंट को प्रोड्यूस करता है, तभी तो इलेक्ट्रिसिटी आती है। तो वही, वही जनरेटर क्या कर रहा है? जनरेट करता है इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, तो यही करता है क्या? प्रोड्यूस करता है इलेक्ट्रिक करंट, और इसको हमने बोला जनरेटर। और यही जनरेटर जो आपने प्रीवियस क्वेश्चन में डेफिनेशन पढ़ी किसकी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की, उसी प्रिंसिपल पर ये जनरेटर क्या करता है? वर्क करता है। इसका मतलब हमें यहाँ पर आंसर मिल गया है, option A is the right answer for question 3। तो अब क्या करना है, इसको लॉक करके आगे की तरफ बढ़ जाना है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 4 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और इसमें क्या पूछा गया है, the essential difference between the AC generator and DC generator. And आपको ऑप्शन दिया गया है, पहला ऑप्शन है AC generator has an electromagnet while a DC generator has a permanent magnet. B option में है DC generator will generate a higher voltage. C option में है AC generator will generate a higher voltage. And D में है AC generator has a slip rings while a DC generator has a commutator. This is the D option. और यहाँ पे डायग्राम आपको दिख रहा है दोनों एसी का भी और डीसी का भी। पहले अगर एसी को देखो तो यहाँ पर नॉर्थ एंड साउथ जो एक मैग्नेटिक के पोल्स हैं उनके बीच में एक रेक्टेंगुलर कॉइल को रखा गया है और उसको कनेक्ट किया गया है ये स्लिप रिंग्स से, और इन स्लिप रिंग्स के जो एंड्स हैं उसमें एक ब्रश भी ऐड किए गए हैं, carbon brushes B one and B two. वही डीसी में ये जो पूरी रिंग्स यहाँ पे एसी में है पूरी, यहाँ पर हो जाएँगी वही हाफ, इस तरीके से। बीच में क्या होने वाला है, थोड़ा गैप आ जाएगा। ये कहलाती है, अब ये अलग हो गई है, पूरा था सर्कल एसी में तो इनको स्प्लिट करके लगाया गया है। यही जो स्प्लिट रिंग्स है ये कहलाती है कम्यूटेटर कहलाती हैं। बात हो रही है क्लियर, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्या डिफरेंस है, तो देखो इलेक्ट्रोमैग्नेट और परमानेंट मैग्नेट का डिफरेंस तो है नहीं, हायर वोल्टेज का भी नहीं है। But according to the figure AC generator has the slip rings while a DC generator has a commutator. Commutator है और एसी जनरेटर इस, अ, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो हमारा राइट आंसर है वो है डी। अब आप कहोगे मैम फंक्शन कैसे होता है, तो बच्चों सब्र करो, वर्किंग भी पढ़ेंगे आफ्टर सम टाइम दूसरे क्वेश्चन के अंदर। यहाँ पर जो पूछा गया है वो हमने डिस्कस कर लिया, फिगर भी देख लिया, फिगर से समझ लिया कि कम्यूटेटर होता है हमारा स्प्लिट रिंग्स एंड स्लिप रिंग्स तो यहाँ पर कनेक्टेड हैं ही। तो दोनों हमने विद डायग्राम समझ लिया है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 आपकी स्क्रीन पर है जिसमें बोला गया है at the time of a short circuit the current in the circuit, A option है रिड्यूस, बी ऑप्शन है does not change, C option है increase heavily and D option है वेरी कंटिन्यूसली। ये आपके ऑप्शंस दिए गए हैं। इसको समझने के लिए, इसका आंसर देने के लिए आपको पता होना चाहिए कि शॉर्ट सर्किट क्या होता है। सबने सुना है ना ये टर्म, अपने घरों में सब लोग बोलते भी रहते हैं अरे मेरे घर में शॉर्ट सर्किट हो गया। इसका मतलब क्या होता है कि अगर ये दो वायर हैं, इनको कनेक्ट होना था किसी, अ, बल्ब से फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, बट ये यहाँ पर कनेक्ट होने की बजाय यहाँ पे तो बैटरी होगी जहाँ से करंट फ्लो हो रहा होगा, ये यहाँ पर कनेक्ट थे बट किसी भी रीज़न से, चाहे वो हो सकता है इंसुलेटेड कोटिंग उनकी चली गई हो या फिर कोई अनवांटेड कोई कट आ गया हो और ये वायर आके कनेक्ट हो गया अब यहाँ पर। जाना कहाँ था? यहाँ पर। कनेक्ट कहाँ हो गया अब? यहाँ पर। जैसे ये दोनों वायर दोनों टर्मिनल के आपस में कांटेक्ट में आए, जैसे ही कांटेक्ट में आए तो वहाँ पर स्पार्किंग हुई। वही जो स्पार्किंग है वो क्या कहलाती है? शॉर्ट सर्किट कहलाती है। अब इससे ही को समझ सकते हो कि अब जो करंट था वो पहले जा रहा था इस बल्ब को ग्लो करने के लिए, लेकिन अब वो करंट का पाथ क्या हो गया, ये जाना था उसको बल्ब को ग्लो करने। अब क्या समझोगे, हम किसी, अ, ट्रैवल कर रहे हैं, हम गूगल में गूगल मैप चालू करते हैं, वहाँ पर कहीं ट्रैफिक दिखता है रेड लाइन, तो वहाँ पर एक पाथ भी मिलता है हमको, हम क्या करते हैं शॉर्ट पाथ पे चलने लगते हैं। उस तरीके से करंट है, करंट को क्या हुआ, वो लॉन्ग पाथ पे जा रहा था बट उससे एकदम से ना दो वायर एक साथ ज्वाइन होने के कारण एक शॉर्टकट मिल गया, एक शॉर्ट पाथ मिल गया। तो अब जो करंट है उसको लॉन्ग पाथ जाना था, वो अब आ गया शॉर्ट पाथ। जैसे ही वो शॉर्ट पाथ आया तो वहाँ पर क्या हुआ कि करंट पहले जाके इस बल्ब को ग्लो कर रहा था, अब करंट क्या करा, करंट की जो करंट है वो हेवीली क्या करने लगा, सर्किट में ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि उसने तो अपना काम किया ही नहीं, वो ज़्यादा हो गया। ज़्यादा क्यों हुआ? क्योंकि रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या हो गई यहाँ पर, रेजिस्टेंस की वैल्यू यहाँ पर हो जाती है लो। रेजिस्टेंस की वैल्यू जैसे ही लो हुई, करंट क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। तो शॉर्ट सर्किट में हमारा करंट क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। इस डायग्राम के थ्रू भी समझ लो, ये रहा बैटरी, इस बैटरी से क्या होगा, एक करंट फ्लो होगा। जैसे ही स्विच अभी ओपन है, जब क्लोज करोगे तो एक करंट फ्लो होगा। करंट फ्लो करके कहाँ आना था, इस बल्ब को उसे ग्लो करना था, ठीक है। अब क्या हुआ, यहाँ पर तो कोई भी करंट नहीं आया। क्यों नहीं आया? कि ये दोनों टर्मिनल्स के वायर जो हैं आपस में ही कनेक्ट हो गए। जैसे ही आपस में कनेक्ट हुए वहाँ पर थोड़ी सी स्पार्किंग हुई, चिंगारी निकली, उस चिंगारी से फायर हो गया। तो यहाँ तक तो कोई करंट नहीं पहुँचा। अब क्या करंट क्या है, यहीं पर जाने लगा। अब यहाँ पर रेजिस्टेंस बहुत कम हो गई, ठीक है, और करंट क्या हो गया, बहुत बढ़ गया। तो शॉर्ट सर्किट में जो हमारा करंट है वो बढ़ जाता है, तो इसीलिए यहाँ पर आंसर हो गया है option C is the correct answer for question number 5। तो अब चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों हमारा अगला क्वेश्चन जो इसका नंबर है सिक्स्थ, वो आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें बोला गया है कि state whether the following statements are true और फॉल्स। तो पहला स्टेटमेंट है electric motor converts mechanical energy into electrical energy. ऐसा होता है क्या मोटर में? नहीं। क्यों? अगर कोई मोटर है, मोटर कहाँ कहाँ पर, फैन भी है, वॉशिंग मशीन भी है, माइक्रोवेव भी है, तो क्या है कहीं ना कहीं ये वर्क किस पे करते हैं, इलेक्ट्रिक मोटर पे करते हैं। इसमें क्या ये अपने आप मतलब चलने लगते हैं? नहीं ना, आप उसमें पहले आप जब प्लग उनका स्विच में लगाते हो, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करते हो, तब वो एक मैकेनिकल एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं। तो ये तो हो गया फॉल्स, क्योंकि इलेक्ट्रिक मोटर कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में, यहाँ तो उल्टा लिखा था, तो ए ऑप्शन क्या हो गया, फॉल्स। आप देखते हैं बी, बी में क्या बोला गया है, बी पार्ट में electric generator works on the principle of electromagnetic induction. बिल्कुल जनरेट करते हैं ना करंट, तो करंट जनरेट करने पे इंड्यूस करंट कहाँ पर था, हमने अभी थोड़ी देर पहले भी डिस्कस किया था, वर्किंग नहीं पड़ी है लेकिन इसका प्रिंसिपल मैंने आपको बताया था कि electric generator works on the principle of electromotive induction. और इलेक्ट्रोमोटिव इंडक्शन भी क्या होता है वो भी हमने पढ़ा था, रिलेटिव मोशन हो रहा था कॉइल और मैग्नेटिक के बीच में, किसने करवाया था, माइकल फैराडे ने करवाया था, जहां पर एक इंड्यूस वोल्टेज आया जिसके कारण इंड्यूस करंट पर प्रोड्यूस्ड होता है, उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो ये क्या हो गया, ट्रू। अब सी पोर्शन देखो, सी में क्या बोला गया है, the field at the centre of a long circular coil carrying current will be a parallel straight line. अब लॉन्ग सर्कुलर कॉइल की बात की गई है। अब लॉन्ग सर्कुलर कॉइल के बारे में जब चैप्टर में पढ़ रहे थे तो वो क्या बन जाता है आपका, ये सर्कुलर कॉइल सोलोनॉइड। जब इसको आप कनेक्ट करते हो सप्लाई से और की से, तो क्या होता है, यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस्ड होती है, सोलोनॉइड क्या हो गया आपका, एक लॉन्ग सर्कुलर कॉइल जिसको आपने कनेक्ट किया है एक सप्लाई से और एक प्लग की लगा दी, ठीक है। इस सोलोनॉइड के सेंटर पे जो करंट है will be parallel straight lines. क्या मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस्ड हो रही है सेंटर पे, तो बिल्कुल सही है बच्चों। क्यों है सही, देखो सेंटर पे कैसी होती है इस तरीके से, और फिर यहाँ पर सोलोनॉइड में इस तरीके से कुछ प्रोड्यूस्ड हो जाती है, बट सेंटर पे कैसी है, पैरेलल है आपस में, ठीक है। तो बिल्कुल सही है कि सोलोनॉइड में अंदर inside the coil the magnetic field lines is parallel. तो आप क्या लिख दोगे, the field at the centre of a long circular coil carrying current will be parallel straight lines.
in the solenoid. तो इस तरीके से आपका फिगर आपने स्टडी किया हुआ है चैप्टर के अंदर। यहाँ पर इतना ये सही नहीं बना है, बट आप चैप्टर पढ़ रहे थे वहाँ पर आपने देखा था कि सोलेनॉइड के अंदर सेंटर पे जो फील्ड्स होती हैं वो पैरेलल होती हैं। तो ये भी क्या हो गया, ट्रू। अब देखते हैं डी पार्ट। डी पार्ट में क्या बोला गया है, a wire with green insulation is usually the live wire of an electric supply. ऐसा होता है क्या? तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए colour coding system. Colour coding में क्या होता है, यूजुअली जो कलर है किसके लिए, इस लाइव वायर के लिए जो कलर होता है वो पुराने कलर कोडिंग के अकॉर्डिंग वो रहता था red, and new colour coding के अकॉर्डिंग वो है ब्राउन। ठीक है, तो क्या यहाँ पर ये ग्रीन इंसुलेशन वायर का है? नहीं, तो ये क्या हो गया, फॉल्स। और ग्रीन कलर किसके लिए होता है आपका, अर्थ वायर के लिए। पुराने कलर कोडिंग के अकॉर्डिंग ग्रीन और न्यू के अकॉर्डिंग येलो भी होता है। तो ग्रीन एंड येलो किसके लिए होते हैं, अर्थ वायर के लिए, ना कि लाइव वायर के लिए। अब आप थोड़ा सा इंटरेस्ट लग रहा होगा ना कि न्यूट्रल वायर का कलर क्या होता है। तो न्यूट्रल वायर का जो कलर होता है वो होता है आपका लाइट ब्लू। किसका होता है, न्यूट्रल वायर का। ये हमने क्या देखा, कलर कोडिंग का कंसेप्ट देखा कि उससे हमें पता चला कि ये जो डी है, डी ये गलत है क्योंकि लाइव वायर का कलर ग्रीन नहीं होता है, उसका तो ब्राउन या रेड होता है। तो ये फॉल्स हो गया। इसका मतलब हमने ट्रू एंड फॉल्स वाला जो क्वेश्चन को नंबर 6 है वो कर लिया है सॉल्व। तो चलते हैं अपने आज के सेशन के लास्ट के क्वेश्चन की तरफ। तो बच्चों आज के सेशन का जो लास्ट क्वेश्चन नंबर है 7 वो आपकी स्क्रीन पर है, जिसमें बोला गया है list two methods of producing magnetic field. तो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद ये क्वेश्चन तो काफ़ी सिंपल लगेगा। मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करने के लिए जो मेथड आपको सिर्फ दो बताने हैं। तो पहला मेथड आप लिख सकते हो करंट कैरिंग कंडक्टर, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। तो first method to producing a magnetic field is current carrying conductor. Second method क्या हो सकता है, परमानेंट मैग्नेट, जिनके पास तो ऑलरेडी क्या होती है, मैग्नेट के पास हमेशा क्या होती है, अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन होती है। तो परमानेंट मैग्नेट के थ्रू भी आपका मैग्नेटिक फील्ड होता है। एंड थर्ड बताने की ज़रूरत ही नहीं है, चाहो तो क्या कर सकते हो, electromagnet. Fourth one is artificial magnet. तो ये चार पांच आप आराम से लिख सकते हो अगर आपके पास दो के अलावा भी और भी मेथड पूछे जाएं मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करने के। तो अभी मैंने दो लिख दिए हैं, that is current carrying conductor and a permanent mag-, uh, permanent magnets. ठीक है, इसका मतलब क्वेश्चन नंबर 7 तो काफ़ी था सिंपल और हो गया है सॉल्व।
जो कि था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। तो बच्चों आज हमने डिस्कस किए फ्रॉम क्वेश्चन 1 टू क्वेश्चन 7 और सारे ही थे बहुत ही सिंपल, ऑब्जेक्टिव भी थे, ट्रू एंड फॉल्स भी आपने डिस्कस करे। जैसा कि आप जानते ही हैं LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है और यहाँ पर आपको मिलता है Physics, Chemistry, Biology, Maths absolutely free of cost at LearnoHub.com.